Anupamaa को हमेशा हमेशा के लिए क्यों शाह हाउस से दूर रहने को कह रही हैं बा? जी हाँ दोस्तों, समर जब इस दुनिया से चला गया तो उसको न्याय दिलाने के लिए vanraj और Anupamaa हर कीमत पर उस गुंडे का सामना करने के लिए तैयार खड़े हैं, लेकिन उन दोनों का ही साथ पूरे परिवार में से कोई भी नहीं दे रहा। अब ऐसे में बा ने भी एक बहुत बड़ी बात Anupamaa को कह दी, जिसके बाद Anupamaa अकेली रोती बिलखती हुई वापस कपाड़िया हाउस आएगी। दोस्तों, इन सभी पिक्चर्स में एक पिक्चर मिसिंग है और वो है अनुज कपाड़िया की। अनुज हर पल साथ देने के लिए तैयार खड़ा है। vanraj और Anupamaa उसे इस कदर नज़रअंदाज कर रहे हैं जैसे वो उनके लिए एग्जिस्ट ही नहीं करता, जैसे वो उसे दिखाई ही नहीं दे रहे। अब ऐसे में दोस्तों अनुज क्या करे? अनुज हर कोशिश करके देख चुका है, रो चुका है, गिड़गिड़ा रहा है, माफ़ी मांग रहा है, गुस्सा भी कर रहा है, लेकिन Anupamaa और अनुज एक साथ बात नहीं कर रहे। अनुज को बिल्कुल भी Anupamaa अपनी ज़िंदगी में देखना ही पसंद नहीं कर रही। दोस्तों, कहानी का ये मेजर twist बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प होने वाला है। एक तरफ जहाँ पे तोशु, पाखी और केंजल गुंडे की धमकी की वजह से डर गए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अब बा भी ये कहने वाली हैं कि हमें उस गुंडे के खिलाफ केस नहीं करना है। मैंने एक पोते की अर्थी उठते हुए तो देख ली, अब मैं एक एक करके अपने बाकी बच्चों की अर्थी उठते हुए नहीं देख सकती। ये लोग तो ऐसे हैं जो बिना किसी दुश्मनी के बस गोली चलाकर अपने आप को इन सभी मामलों से दूर कर लेते हैं। हमारा परिवार बहुत सीधा साधा है, हम इस न्याय की लड़ाई में चलते हुए कहीं पूरे के पूरे शहीद ना हो जाएं। ये बात बा vanraj और Anupamaa को समझाने की कोशिश करती है, लेकिन हमेशा की तरह Anupamaa अपना ज्ञान देना शुरू कर देती है। बा को समझाती है कि हमें इन जैसों से डरना नहीं है, डट कर सामना करना है। ये सिर्फ धमकाना जानते हैं, ये इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर पाएंगे। लेकिन बा को यहाँ पे Anupamaa पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो कहती है कि तुझे जो करना है तू कर, अगर तूने उस गुंडे के खिलाफ केस किया तो तू इस घर में आज के बाद कभी भी कदम नहीं रखेगी। तू उस घर में रह, उस घर में तुझे जो करना है जैसे करना है करती रह, लेकिन तेरा हम लोगों के साथ रिश्ता हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म होता है। अब ऐसे में vanraj क्या करेगा? क्या vanraj भी शाह हाउस से चला जाएगा? क्योंकि बा ने तो Anupamaa को बाहर निकाल दिया है, लेकिन vanraj ने हिम्मत नहीं हारी है। वेल दोस्तों, कहानी में आने वाला ये नया twist आप लोगों को कितना दिलचस्प लगा, हमें कमेंट करके अपनी राय आप ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल ना भूलें।